खबर सरदार शहर से, मेगा हाईवे पर, साड़ा सर के पास कार वा टैंकर की जबर्दस्त भिड़न भिड़न के बाद उनों गाडियों में आग लग गई हाज़से में कारचला की जिन्दा जलने से मौके पर ही मौत हो गई एक घायल को प्रात्मी कुपचार के बाद सरदार शहर रेफर किया गया सरदार शहर से करीब 40 किलो मीटर दूर हनमान गड़ा मेगा हैवे पर भनी पराधाना अंदरगत गाउं साड़सर के पास कार वर टेंकर की भिणन में कारचला की जिन्दा जलने से मौत हो गई वहीं एक घायल हो गया घायल को सरदार शहर के राज़ के एस्पताल में प्रात्मी कुपचार के बाद हाई सेंटर रेफर कर दिया गया आसपास के लोगों से में जानकारी के अनुसा नरेंदर सिंग, पुत्र रिड माल सिंग, वह खेत सिंग, पुत्र कल्यान सिंग, राज़पुच सावर से साड़सर दीजल भरवाने आ रहे थे तबी सामने से आ रहे गैस के टैंकर से जबरदस्त टकर हो गई, भिणंत हो गई और दोनों गाड़ियों में भयंकर आग लग गई आसपास के लोगों ने किसी तरह खेत सिंग, निवासी सावर, उम्रे 38 वर्ष को तो बचा लिया लेकिन चारों तरफ आग की लपटे तेज होने से नरेंदर सिंग, उम्रे 23 वर्ष निवासी सावर की गाड़ी के अंदर ही जल कर मौत हो गई हाथ से की सुसना पर तुरंत सरदार शहर से दमकल की दो गाड़ियां गुजाने के लिए माके पर पहुँची वही भाने पुरा पुलीस वर सरदार शहर पुलीस जापता भी माके पर पहुच गया पुलीस ने खटना स्तल्थ के काफी दूर आने जाने वाली गाड़ियों को रुखभा दिया वही दमकल करमचारियों वह आसपास के लोगों ने सहायता से कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया इस जारान सड़क के दोनों तरफ जाम लग गया था तथा दोनों और वाहनों की लंबी-लंबी कतारी लग गई आग भुझने के बाद पुलीस ने याद एद विवस्ता को सुचारू करवाया पुलीस ने मिर्दक को राज की अस्पताल की मोचरी में रखवाया तथा घायल का अपचार कर उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया हादसे के बाद टैंकर ड्राइवर कहा गया कि इसका अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है समाचाली के जाने तक हादसा किन कारणों से हुआ इसकी विलिस गहनता से जाच कर रही है